ek Rajkumari ne क्यों किया गधे के साथ विवाह? दोस्तों, क्या आपने अपने जीवन में कभी सुना है कि एक राजकुमारी का विवाह एक गधे के साथ हुआ है? यदि नहीं तो आइए आज हम आपको इस वीडियो के माध्यम से यही बताने वाले हैं कि क्यों हुआ था एक राजकुमारी का गधे के साथ विवाह। आखिर ऐसी क्या मजबूरी थी जो कि एक राजकुमारी को गधे के साथ विवाह करना पड़ा। दोस्तों, एक बार की बात है, महाराज इंद्र का दरबार लगा हुआ था और दरबार में अप्सराओं का नृत्य हो रहा था। उस दरबार में किन्नर देवता गंधर्व सभी अपने अपने आसनों पर विराजमान थे। तभी एक प्रवचन नाम का गंधर्व उन नाचने वाली अप्सराओं पर मोहित होकर उसने नाचने वाली अप्सराओं के साथ कोई ऐसी हरकत कर दी जो महाराज इंद्र को बिल्कुल भी अच्छी ना लगी। उन्होंने काम के वशीभूत प्रवचन गंधर्व को पृथ्वी लोक पर जाकर गधा बनने का श्राप दे दिया। देवराज इंद्र के मुख से श्राप सुनकर वो प्रवचन गंधर्व कांपता हुआ बोला कि हे महाराज, मेरी मुक्ति की सीमा भी तय कर दीजिए कि मैं इस श्राप से किस प्रकार मुक्ति पा सकूंगा। इस प्रकार गंधर्व प्रवचन को गिड़गिड़ाते देखकर देवराज इंद्र कहने लगे, धरती लोक पर जाकर तुम गधा तो अवश्य बनोगे, लेकिन वहां पहुंचकर तुम्हारा एक राजा की पुत्री से विवाह होगा और राजकुमारी के गर्भ से तुम्हारे द्वारा एक पुत्र की प्राप्ति होगी। उस पुत्र को अपनी गोद में लेने के बाद तुम श्राप मुक्त हो जाओगे। उस समय तुम उस गधे की योनि से मुक्त हो जाओगे। दोस्तों, देवराज इंद्र के श्राप के कारण वही प्रवचन गंधर्व उसी समय स्वर्ग से नीचे गिर गया और पृथ्वी लोक पर आकर एक गधे के रूप में परिवर्तित हो गया। एक दिन एक कुम्हार की नजर उस गधे पर पड़ जाती है। वो कुम्हार अपने मन में सोचने लगा कि ये गधा दो तीन दिनों से यहीं पर घास चर रहा है, अभी तक इसके मालिक ने इसकी सुध क्यों नहीं ली। यही सोचकर वो कुम्हार उस गधे को अपने घर पकड़ लाया और अपने बाकी गधों के साथ उसे बांध दिया। इस प्रकार उस गधे को खिलाते पिलाते काफी समय बीत गया। एक दिन वो कुम्हार उस गधे के पास चारा डालने के लिए पहुंचा। तभी वही गधा जो कुम्हार ने पकड़कर बांधा था वो मनुष्य की भाषा में बोलने लगा और कुम्हार से बोला कि हे मेरे मालिक, तुम मुझ पर एक उपकार कर दो, मेरी ओर से मेरा यह संदेश यहाँ के राजा के पास पहुँचा दो। तुम राजा के पास जाकर कहना कि तुम अपनी पुत्री का विवाह मेरे गधे के साथ कर दो। गधे की यह बात सुनकर वो कुम्हार भय से कांपने लगा और अपने मन में सोचने लगा कि अगर यह बात राजा के कानों में किसी वजह से पहुंच गई। गधे के मुख से यह बात सुनने के बाद अपने पूरे परिवार के साथ परदेश जाने के लिए तैयार हो गया।
वो अपने मन में सोचने लगा कि यदि मैं कुछ और दिन यहाँ रहा तो यह गधा अवश्य ही मेरे पूरे परिवार को मरवा देगा। अपने मन में यह बात सुनकर वो कुम्हार नगर छोड़कर जाने लगा। लेकिन दोस्तों, यह तो हम सभी लोग जानते हैं कि होता वही है जो विधाता ने पहले से ही निर्धारित किया हुआ है। जब वो कुम्हार नगर छोड़कर जा रहा था तो रास्ते में उसे राजा के सिपाहियों ने पकड़ लिया। वो एक कहावत तो आपने सुनी ही होगी कि घर के मारे मर गए और वन में लागी आग, और वन बेचारा क्या करे जब करम में लागी आग। दोस्तों, ये कहावत इस कुम्हार पर बिल्कुल सटीक बैठती है। राजा के सिपाहियों ने तो उसे इसलिए पकड़ा था कि वो देश छोड़कर बाहर क्यों जा रहा है, हमारे राजा के राज्य में भला उसे क्या दुख है, जबकि हमारे राज्य में किसी प्राणी को कोई दुख नहीं है जो कि उसे देश छोड़कर बाहर जाना पड़े। वे सिपाही उस कुम्हार से बोले, तुम्हें अपना दुख राजा को बताना होगा कि तुम किस कारण से हमारा देश छोड़कर दूसरे देश में जा रहे हो, तभी तुम यहाँ से जा सकते हो। सिपाहियों ने ले जाकर उस कुम्हार को राजा के सामने खड़ा कर दिया। राजा ने उस कुम्हार से पूछा कि तुम्हें और तुम्हारे परिवार को हमारे देश में क्या दुख है जो तुम इस देश को छोड़कर परदेश को जा रहे हो? किसने तुम्हें दुख दिया, हमें साफ साफ बताओ। दोस्तों, राजा की यह बात सुनकर वो कुम्हार डर के मारे कहने लगा कि हे राजन, मैं अपने दुखड़े को भरे दरबार में नहीं बता सकता, इसलिए आप मुझसे एकांत में पूछ लीजिए। उस कुम्हार की बात सुनकर राजा ने अपना दरबार बंद कर दिया और फिर एकांत में जाकर उस कुम्हार से पूछा कि तुम्हें हमारे राज्य में क्या कष्ट है। पहले तो उस कुम्हार ने दोनों हाथ जोड़कर राजा से निवेदन किया कि हे राजन, यदि मुझसे अपनी बात बताते हुए कोई गलती हो जाए तो आप उसे क्षमा कर देना। फिर उस कुम्हार ने अपने गधे वाली बात राजा को साफ-साफ बता दी कि उसके पास एक ऐसा गधा है जो मनुष्य की तरह बोलता है। उसने मुझसे एक दिन कहा था कि तुम यहाँ के राजा से जाकर कहना कि वो अपनी पुत्री का विवाह उसके साथ कर दे। बस यही सोचकर डर के मारे मैं परदेश को जा रहा था कि कहीं उस गधे वाली बात आपको पता ना चल जाए और आप क्रोध में आकर मेरे पूरे परिवार को फांसी पर ना चढ़वा दें। कुम्हार के मुख से ये बात सुनने के बाद वो राजा बड़ा ही खुश हुआ और उसने उस कुम्हार से कहा कि वो बिल्कुल भी ना घबराए, तुम्हें हमारी ओर से कोई भी हानि नहीं होगी, इसमें तुम्हें बिल्कुल भी डरने की जरूरत नहीं है। परंतु तुम एक काम करो, अपने उस गधे से जाकर कहो कि यदि तुम हमारे महलों को एक रात में धातु का बना दो तो हम अपनी पुत्री का विवाह तुम्हारे साथ कर देंगे। क्योंकि दोस्तों, राजा इस बात को जानता था जो गधा मनुष्य की तरह बोल रहा है वो कोई साधारण गधा नहीं हो सकता, वो किसी श्राप के कारण इस गधे की योनि में आया है। इस तरह का राजा का ये जवाब उस कुम्हार ने गधे को जाकर सुना दिया और उस गधे ने तुरंत ही भगवान विश्वकर्मा का ध्यान किया और राजा के उन महलों को धातुओं से निर्मित करवा दिया। उस गधे का ये कौतुक देखकर राजा ने अपनी पुत्री का विवाह गधे के साथ करवा दिया। अब राजा की वह पुत्री उस गधे के साथ कुम्हार और कुम्हारी के साथ उसके घर रहने लगी। एक दिन जब वह राजकुमारी राजस्वला हुई तो भगवान इंद्र की कृपा से एक दिन के लिए वह गधा मनुष्य के रूप में परिवर्तित हो गया और अपनी पत्नी से समागम करने के बाद पुनः गधा बन गया। दोस्तों, उस प्रवचन के समागम के कारण राजकुमारी ने एक सुंदर से पुत्र को जन्म दिया और उस पुत्र का स्पर्श होने के तुरंत बाद ही वो गधा अपनी गधा योनि से मुक्त हो गया। इस प्रकार उसे इंद्र के श्राप से मुक्ति मिल गई। तभी उसने अपनी पत्नी से कहा कि हे भद्रे, अब मेरा यहाँ से जाने का समय आ गया है। जब भी तुम्हें मेरी आवश्यकता हो तो तुम मुझे दिल से याद करना, मैं उसी क्षण तुम्हारे सामने प्रकट हो जाऊंगा। इतना कहकर वो प्रवचन गंधर्व स्वर्ग को चला गया। अब उस बालक का पालन पोषण कुम्हार और कुम्हारी के द्वारा हुआ। दोस्तों, आगे चलकर वो बालक राजा विक्रम के नाम से विख्यात हुआ। उम्मीद करते हैं कहानी आपको काफी पसंद आई होगी।